नेक्स्ट अगर बात करें तो इसमें दिया हुआ है 0.004 molar solution of Na2SO4 is isotonic with a 0.01 molar glucose at same temperature. ठीक है, तो isotonic में आप जानते हैं कि दोनों का जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वो सेम होता है। ठीक है, अब Na2SO4 क्या है, क्योंकि वो इलेक्ट्रोलाइट है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, कुछ दिया नहीं है तो हम उसको 100, अच्छा उन्होंने पूछा है इसका degree of dissociation ही पूछा हुआ है, तो हम क्या करते हैं पहले आई निकाल लेते हैं, ठीक है, फिर आई से हम अल्फा निकाल लेंगे, ठीक बात है। तो इसको मैं आई लिख देता हूं, आई सी आर टी, कंसंट्रेशन इसकी कितनी है 0.004, ठीक है, आर टी तो दोनों तरफ कैंसिल आउट हो जाएगा तो उसको हम नहीं लिख रहे, ठीक है। glucose के लिए आई वन होता है और उसका जो कंसंट्रेशन है 0.01, ठीक है। तो यहां से क्या आ जाएगा आपके पास, यहां से आपके पास आई की वैल्यू आ जाएगी। फिर आप क्या करेंगे, फॉर्मूला लगा देंगे alpha is equals to I minus one upon N minus one, और एन की वैल्यू कितनी लेंगे, ध्यान रखिएगा एन की वैल्यू लेंगे 3, ठीक है। तो यहां से आपका अल्फा आ जाएगा।